हेलो दोस्तों, welcome to accounting seekho। दोस्तों आज की यह video business communication के बारे में है, जिसमें हम समझेंगे 7 C's of communication. इससे पहले भी मैं business communication की और भी वीडियोस बना चुका हूं, आप चैनल में जाकर उन सारी वीडियोस को भी देख सकते हैं। ये 7 C's of communication में 7 पॉइंट्स होते हैं जो सी से ही शुरू होते हैं, इसीलिए इन्हें 7 C's कहा गया है। ये communication को और इफेक्टिव बनाते हैं। बिजनेस में जो भी communication किया जाता है, जो भी इंफॉर्मेशन एक दूसरे से शेयर की जाती है, तो अगर उसमें इन 7 C's का यूज़ किया जाता है तो वह communication और इफेक्टिव होता है। इन 7 C's का यूज़ करके सेंडर अपनी बात को रिसीवर तक अच्छे से पहुंचा सकता है और वह रिसीवर भी उसे काफ़ी अच्छे से समझ सकता है। तो आइए इसकी एक डेफिनेशन देखते हैं। The 7 C's of communication are a list of principles for written and spoken communication to ensure that they are effective. It is a guideline that ensures effective communication by functioning as a checklist. इसका मतलब यह है कि यह 7 C's of communication written और स्पोकन communication के जो प्रिंसिपल्स होते हैं, जो उसके सिद्धांत होते हैं, उनकी एक लिस्ट होती है जो communication को और इफ़ेक्टिव बनाती है, प्रभावी बनाती है। यह एक तरह से दिशा निर्देश है जो एक चेकलिस्ट के रूप में काम करके communication को और इफ़ेक्टिव बनाता है। अब बिज़नेस में जो भी communication किया जा रहा है, वहाँ का एक मैनेजर है जो किसी को कोई बात बताना चाह रहा है, उससे कम्युनिकेट करना चाह रहा है, उसमें वह कोई मैसेज, इंफॉर्मेशन, आइडिया, थॉट या कुछ भी हो सकता है, तो वह उस मैसेज को डिलीवर करते वक्त इन 7 C's को ध्यान में रखेगा, तभी वह मैसेज को इफ़ेक्टिव तरीके से रिसीवर तक पहुंचा सकता है। तो आइए अब आगे जानते हैं कि आखिर ये 7 C's क्या होते हैं। तो ये जो 7 C's होते हैं इन्हें प्रिंसिपल्स ऑफ इफ़ेक्टिव communication भी कहा जाता है, क्योंकि यह communication को इफ़ेक्टिव बनाते हैं। अब 7 C's of communication का पहला सी जो स्टार्ट होता है वह होता है क्लैरिटी से। अब क्लैरिटी का सीधा मतलब यह है कि जो भी मैसेज या इंफॉर्मेशन आप किसी को देना चाह रहे हैं या कोई बात बताना चाह रहे हैं, तो आप किस लिए बता रहे हैं, आपका गोल या पर्पज़ क्या है, आप सामने वाले से जो communication कर रहे हैं वह सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, या यूँ कहें आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या मैसेज देना है, तभी communication इफ़ेक्टिव होगा और रिसीवर उस बात को आसानी से समझ पाएगा। अब यहाँ एक चीज़ का और ध्यान रखें कि जो भी लैंग्वेज आप communication करते वक्त यूज़ करें वह इजी और सिंपल भी होनी चाहिए, ताकि सभी लोग उसे आसानी से समझ सकें।
अगर आपका मैसेज क्लियर होगा तो इसका फ़ायदा रिसीवर या ऑडियंस को होगा जो उस मैसेज या इंफॉर्मेशन को रिसीव कर रहे हैं, उन्हें भी वह मैसेज आसानी से समझ में आएगा। तो इस तरह communication का पहला सी जो स्टार्ट होता है वह होता है क्लैरिटी। अब जो भी मैसेज करे वह बिल्कुल आपको क्लियर रहे कि आपको क्या बताना है, क्या बोलना है। अब 7 C's of communication में दूसरा पॉइंट है कंप्लीटनेस। कंप्लीटनेस से मतलब यह है कि जो भी communication किया जा रहा है वह कंप्लीट होना चाहिए। आप अपने रिसीवर या फिर अपनी ऑडियंस को जो भी फैक्ट्स बता रहे हैं, जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, वह कंप्लीट दें ताकि वह उसे अच्छे से समझ पाएँ। ये नहीं कि आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन देकर ऑडियंस को और कंफ्यूज कर दें। तो आपका जो communication है जब वह कंप्लीट होगा तभी आप उससे पॉजिटिव फीडबैक पा सकते हैं। अब मान लीजिए आप किसी मोबाइल शॉप पर गए हैं, आपको कोई मोबाइल फ़ोन परचेज़ करना है, तो वहाँ का जो सेलर है वह आपको बस मोबाइल फ़ोन दिखा दिया कि ये मोबाइल है, इतने प्राइस का है, और इसके बारे में वह कुछ आपसे नहीं बताया है, यानी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है। तो आप उस मोबाइल फ़ोन को परचेज़ करने में इंटरेस्टेड नहीं होंगे। पर उसी शॉप पर आपको एक और पर्सन दिखता है जो उसी मोबाइल फ़ोन को सेल कर रहा है, तो आप उसे बुलाते हैं और उससे मोबाइल फ़ोन के बारे में पूछते हैं। तो वह पर्सन उस मोबाइल के सारे फीचर्स के बारे में आपको बताता है कि इतने जीबी का रैम है, इसमें यह प्रोसेसर लगा हुआ है, इसकी इतनी बैटरी है, उसके डिज़ाइन और लुक्स के बारे में भी आपको बताया, और इसके अलावा जो उस मोबाइल फ़ोन में नए नए फीचर्स हैं उसको भी उसने अच्छे से डिफ़ाइन किया, आपको बताया, एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वह दिया। तो आप इस मोबाइल फ़ोन को ज़रूर परचेज़ करेंगे क्योंकि यहाँ communication कंप्लीट है। तो इस तरह communication जब कंप्लीट होगा तभी वह इफ़ेक्टिव होगा। 7 C's of communication का तीसरा पॉइंट है कंसाइनेस। अब communication करते वक्त जो भी मैसेज या इंफॉर्मेशन दे रहे हैं उसमें कम से कम शब्दों का यूज़ करें ताकि जो रिसीवर है वह उस मैसेज को अच्छे से पढ़ पाए, समझ पाए। अगर मैसेज रिटर्न में है तो कोशिश करें कि उसे कम से कम शब्दों में एक्सप्लेन करने की, और अगर कोई लेक्चर या स्पीच दे रहे हैं तो ध्यान रखें कि वह बहुत ज़्यादा लंबा ना हो, जिससे कि जो ऑडियंस उसे सुन रही है वह बोर होने लगे और उसे उतने ध्यान से सुने ही ना। तो इसलिए शॉर्ट में ही अपनी बातों को एक्सप्लेन करिए, इससे दोनों पार्टी का टाइम बचेगा, यानी सेंडर और रिसीवर दोनों का टाइम बचेगा। चौथा सी हमारा होता है कंसिडरेशन। कंसिडरेशन मीन्स आपको जो भी मैसेज डिलीवर करना है वह रिसीवर के हिसाब से ही डिलीवर करना है। आप जो भी मैसेज या इन्फॉर्मेशन दें तो सेकंड पर्सन जो है, जो उसे सुन रहा है, जो रिसीवर है, उसे ध्यान में रख कर ही communication करें। तो मैसेज या इन्फॉर्मेशन देते वक्त आप कुछ ऐसा ना बोल दें जिससे कि उनको बुरा लग जाए। इसलिए आपको अपनी ऑडियंस या रिसीवर के एंगल से भी सोचना चाहिए कि क्या बोलना उनके लिए सही है और क्या नहीं। 7 C's of communication का पांचवा पॉइंट है करेक्टनेस।
इसका मतलब यह है कि आपको जो भी मैसेज या इन्फॉर्मेशन दूसरों को देनी है वह करेक्ट होनी चाहिए, सही होनी चाहिए। आपको कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं देनी चाहिए जिसके बारे में आप खुद श्योर नहीं हैं कि वह सही है भी या नहीं। तो इस तरह इसमें कोई ग्रामेटिकल एरर नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वह करेक्ट होती है तो इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है। नेक्स्ट हमारा पॉइंट होगा कॉन्क्रीटनेस। इसका मतलब होता है टू दी पॉइंट. तो जब भी आप किसी से कोई communication कर रहे हैं, कोई इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, तो जो बात है, जो फैक्ट्स हैं, उन्हीं के बारे में बताएं। बात को घुमा फिरा कर करने से communication इफ़ेक्टिव नहीं होगा। अगर कहीं आप कोई लेक्चर दे रहे हैं तो कुछ फैक्ट्स का भी यूज़ कर सकते हैं, इससे communication और इफ़ेक्टिव होगा। फिगर्स में कुछ बताना चाह रहे हैं तो वो भी सही बताएं, ना कि गलत। तो इन सारी चीज़ों का भी आपको communication करते वक्त ध्यान देना होता है। 7 C's of communication का नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट होता है कर्टेसी। कर्टेसी का मतलब होता है विनम्र या विनम्रता या शिष्टाचार भी जिसे कहते हैं। तो जब भी आप किसी से कोई communication करें तो जो भी इंफॉर्मेशन या मैसेज शेयर करें वह पोलाइट वे में होना चाहिए। आपका जो भी बिहेवियर है वो हेल्पफुल नेचर का होना चाहिए, फ्रेंडली होना चाहिए। तो इस तरीके से आप जब communication करेंगे तो आपका जो रिसीवर है, जो आपकी ऑडियंस है, तो उन्हें भी यह लगेगा कि आप उनकी रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तो वह भी आपकी बातों को वो ध्यान से सुनेंगे। तो दोस्तों यही 7 C's of communication होते हैं, जिन्हें हम प्रिंसिपल्स ऑफ इफ़ेक्टिव communication भी कहते हैं। इनका यूज़ करके हम communication को और इफ़ेक्टिव बनाते हैं। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आप इसी तरीके की और भी वीडियोस चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ऑन करना ना भूलें, ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.